So hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मेरा नाम है मनेंद्र सिंह गोला और आप जुड़े हुए मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आज बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट सॉल्यूशंस के बारे में बात करने वाले हैं जो हम सभी फाउंडिंग मेंबर्स को जो कहीं ना कहीं जो प्रॉब्लम आती रहती है उन सभी सॉल्यूशंस के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करने वाले हैं अगर एक फाउंडिंग मेंबर्स है उसके डायरेक्ट में भी अगर कोई एक डायरेक्ट है तो उससे हमें कितना कमीशन आएगा। इसके अलावा O-CONNECT के सब्सक्रिप्शन के बारे में यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं, Withdrawal एंड हमारा जो बोनस यहाँ पे जो ख़त्म होने वाला है उसके बारे में बात करने वाले हैं। और इसके अलावा एक ईमेल आईडी के रिलेटेड जो है एक सॉल्यूशन भी मैं आपको देने वाला हूँ। सो शुरू से लेकर लास्ट तक आप वीडियो में बने रहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि एक डायरेक्ट फाउंडिंग मेंबर के डाउन में डायरेक्ट मेंबर जो दूसरे लेवल पे होता है उससे कितना कमीशन आएगा। ये बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे माइंड में आते रहते हैं, बहुत सारे हमारे फाउंडिंग मेंबर्स एक दूसरे से पूछते रहते हैं, क्योंकि अभी हम सब लोगों को जितना बेसब्री से इंतज़ार है कमीशन का, इनकम का, अपने पैसों का इंतज़ार है, वो दिन दूर नहीं है जब हम सब लोगों को यहाँ पर इनकम आने वाली है। तो एक कोई ना कोई माइंड में जो है बात चलती रहती है। तो हम सब लोगों को दो इनकम अच्छी तरीके से पता है जो कि कंपनी ने हम सब लोगों के सामने डिस्क्लोज कर दी हैं, first income and direct income. First income hundred percent, direct income twenty five percent. अब फॉर एग्जांपल मान के चलिए कि मैं एक फाउंडिंग मेंबर हूं और मेरे डायरेक्ट में दस लोग हैं, तो उन दस लोगों से मुझे तो कमीशन आ जाएगी, वो मुझे ऑलरेडी पता है, यानी कि first income hundred and direct income twenty five percent. अब जो दस लोग हैं अगर उनके भी डायरेक्ट में अगर कुछ लोग हैं वहाँ पे जो कि उन्होंने भी बहुत सारे लोगों को इंट्रोड्यूस कराया है, इस बिजनेस सिस्टम के बारे में बताया है, तो कहीं ना कहीं उन लोगों से क्या मुझे कोई इनकम आने वाली है या नहीं आने वाली है, अगर आने वाली है तो कितनी आने वाली है, कितना कमीशन आने वाला है। तो इसके बारे में सबसे पहली चीज़ तो हमें ये समझनी है कि यह एक यूनिक सिस्टम है। यहाँ पर जो भी बिजनेस मॉडल यहाँ पर बनाया गया है उसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है। जी हाँ, बहुत ही कम लोगों को पता है। और दूसरी बात यह है कि यहाँ पर कितनी डेप्थ से हम लोगों को इनकम आने वाली है, कितनी डेप्थ से इनकम नहीं आने वाली है, ये हमें आने वाले वक्त के अंदर ही पता चलेगा। क्यों पता चलेगा? क्योंकि एस मुफारे सर इसको एक इस तरीके से नहीं प्रमोट करवाना चाहते हैं और ना ही वो प्रमोट करना चाहते हैं कि बहुत सारे लोग इसको एम एल एम की तरह प्रमोट करने लगें और एम एल एम की तरह जो है इसको बनाने लगें, क्रिप्टो की तरह बनाने लगें। तो यह एक I T sector की एक रेपुटेटेड कंपनी है, इसलिए यहाँ पे आपको और हम सब लोगों को सिर्फ और सिर्फ इन सारी चीज़ों पे गौर करना पड़ेगा कि हम यहाँ पर किस तरीके से लोगों को कस्टमर बनाएं और किस तरीके से उन लोगों को यहाँ पर इनकम कमाने के बारे में या इनकम देने के बारे में उन लोगों को किस तरीके से बताएं। तो यहाँ पे हमें इन सारी चीज़ों पे गौर करना पड़ेगा। यहाँ पे अभी हम इतनी गहराई में अगर हम ना जाएं तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि अभी हमें उतनी गहराई तक हमारा जो प्लान है या हमारा जो बिजनेस मॉडल है उतना हमें नहीं बताया गया है। और अगर नहीं बताया गया है, यही हमारे लिए सबसे बड़ी एक बड़ी बात है, क्योंकि सारी चीज़ें यहाँ पे कंपनी अगर हमारे सामने डिस्क्लोज ना करे वो ही सबसे ज़्यादा बेहतर रहेगा हम सब लोगों के लिए, क्योंकि जो भी आने वाले वक्त में होगा कंपनी बातों से नहीं बल्कि काम के माध्यम से हम सब लोगों को सब कुछ यहाँ पर देना चाहती है। क्योंकि प्रैक्टिकली जो कुछ भी होता है ना, उसमें चीज़ों को सीखने का, चीज़ों को देखने का बहुत ही अलग ही आनंद आता है। लेकिन यहाँ पे बातों से केवल काम करने से कुछ भी नहीं होता है। तो यहाँ पे हमें डेप्थ से कितनी इनकम आने वाली है और कितनी इनकम नहीं आने वाली है, हमें इसके लिए थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। हाँ, जब हमारे पास ट्रैफिक आना शुरू हो जाएगा तो आपको पता है कि बहुत सारे लोगों को ट्रैफिक मिलने वाला है। हो सकता है कि आपके डायरेक्ट में भी जो लोग लगे हुए हैं उनको भी ट्रैफिक मिलेगा, उनके डायरेक्ट में लगे हुए उनको भी ट्रैफिक मिलेगा, तो सबको यहाँ पे ट्रैफिक मिलेगा। तो यहाँ पे आपका वॉलेट आपको अपने आप ही बता देगा कि आपकी कहाँ से कितनी इनकम जनरेट हो रही है, क्योंकि वहाँ पे एक एक व्यक्ति का जो भी कमीशन होगा वो हमारे वॉलेट के रेवेन्यू सेक्शन में, Withdrawal वाले ऑप्शन में और वॉलेट वाले ऑप्शन के अंदर सब कुछ वहाँ पे एक एक व्यक्ति का वहाँ पे इनकम शो होगा कि हमें किस व्यक्ति से कितनी इनकम यहाँ पर आ रही है। तो यहाँ पे अभी दो ही इनकम अगर हम लोगों को पता है, यही हमारे लिए पर्याप्त हैं। इसके अलावा इतनी ज़्यादा गहराई में अभी हम लोगों को ज़्यादा घुसने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन हाँ, इनकम हर एक व्यक्ति से आने वाली है, because हमारा बिजनेस मॉडल सबसे यूनिक बिजनेस मॉडल है। यहाँ पे O-CONNECT को लेकर के काफ़ी ज़्यादा लोग जो है एक्साइटेड हैं। बहुत सारे लोगों का जो O-CONNECT है वो सब्सक्राइब नहीं हो पा रहा है और उन लोगों ने कहा है कि सर एस सर से बोलिए कि उनका हमारा जो कार्ड पेमेंट है उसको वो सही करवाएं, क्योंकि काफ़ी कोशिश करने के बाद और काफ़ी लोगों से मदद लेने के बाद भी O-CONNECT बाय नहीं कर पा रहे हैं, नहीं खरीद पा रहे हैं। यहाँ पे थोड़ी बहुत ग्लिचेस और थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ रही हैं। तो यहाँ पे हो सकता है कि कुछ हमारे ऐसे क्रेडिट कार्ड या कुछ डेबिट कार्ड हैं जिस कार्ड में हमेशा से ही प्रॉब्लम आ रही है। जैसे कि एस बी आई के कार्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों के पास एस बी आई कार्ड है और मैक्सिमम लोगों के पास एस बी आई कार्ड होने के वजह से ही ये दिक्कत आ रही है। पता नहीं एस बी आई बैंक किस तरीके से काम करवाना चाहती है या किस तरीके से पेमेंट जो है कट करती है, तो वो उसका रूल्स एंड रेगुलेशन अलग है। लेकिन जितनी भी हमारी प्राइवेट बैंक्स हैं, H D F C bank, Axis bank and इसके अलावा और भी बैंक्स हैं, तो यहाँ पर कोई भी इशू नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे आपसे अगर नहीं हो पा रहा है तो आप किसी दूसरे से आप करवा सकते हैं। लेकिन हाँ, इसकी हमेशा से जो लिमिट बढ़ाने की बात कही जाती है और हमारे मोहम्मद कमाल सर ने जो लिमिट बढ़ाने की बात कही है, शुरू से ही कही है, उस पर वो लगातार फोकस कर रहे हैं। और देखा जाए तो जिस तरीके से ये हमारा जो पेमेंट प्रोसेसर है ये जितना बेहतरीन तरीके से काम कर रहा है, इससे पहले जितने भी हमारे पेमेंट प्रोसेसर थे वो उतना बेहतरीन तरीके से काम नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि एक हफ्ते के अंदर या पाँच दिन के अंदर ही उनका बस पूरा का पूरा सिस्टम बैठ जाता था। लेकिन ये कहीं ना कहीं अब पूरे तरीके से स्मूथ होता जा रहा है। डी एम सी सी वाला जो हमारा पेमेंट प्रोसेसर है जो इस समय काम कर रहा है, और जिस तरीके से हमारे एस मुफारे सर ने बताया कि बहुत सारी बैंक्स टाई अप की जा रही हैं, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे चेंज की जा रही हैं, इसकी लिमिट को इंक्रीज़ किया जा रहा है, तो ये सारी की सारी चीज़ें हमारे सिस्टम को और भी ज़्यादा मजबूत बना रही हैं, क्योंकि आने वाले टाइम के अंदर जब लाखों कस्टमर आएंगे तो वो किस तरीके से परचेज़ करेंगे। तो आप दूसरे की अभी हेल्प ले सकते हैं, जो जिसके पास कार्ड है और जो हमारा O-CONNECT सही तरीके से बाय करने में सक्षम है, आप उन तरी आप उन लोगों से हेल्प ज़रूर लीजिए। अब बात करते हैं यहाँ पे Withdrawal के बारे में, क्योंकि एक व्यक्ति ने इस टाइप से कमेंट किया है और इस टाइप से मैसेज किया है जैसे कि उसको पढ़ के ही लगता है कि वो धमकी दे रहा है, Withdrawal आएगा कि नहीं, Withdrawal आएगा कि नहीं, इस तरीके से पढ़ने में लगता है कि ये धमकी सी मिल रही है। सो कहने का मतलब ये है कि लोगों को Withdrawal के बारे में काफ़ी ज़्यादा चिंता हो रही है, क्योंकि अभी तक Withdrawal नहीं आ पाया है। और हम सबको पता है कि जिस तरीके से पच्चीस दिसंबर तक या इस महीने के लास्ट तक एस ने बताया था कि अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, अगर सब कुछ सही सलामत रहा तो यहाँ पे Withdrawal सभी की जो पेंडिंग पड़े हुए हैं वो आ जाएंगे, नहीं तो नेक्स्ट मंथ में आने ही आने हैं। तो हमें Withdrawal को लेकर के ज़्यादा फिक्र नहीं करनी है। बस कंपनी का जो फोकस है वो फोकस है हमारे सिंगल FOUNDING MEMBERS के ऊपर भी है, क्योंकि उनको भी Withdrawal देना, उनको भी अपना Withdrawal लगाना है, उनको भी कंपनी की तरफ से कमीशन पाना है। लेकिन सबसे ज़्यादा फोकस है कंपनी का सिंगल FOUNDING MEMBERS के लिए ट्रैफिक के लिए, क्योंकि ट्रैफिक सभी को मिलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जिससे कि उनके पास भी इनकम पहुंच पाए। तो मेरे ख्याल से कंपनी इस समय दो चीज़ों पे सबसे ज़्यादा फोकस कर रही है, वो है वो है हमारा ट्रैफिक और दूसरा है वेरिफिकेशन, क्योंकि ये दोनों चीज़ें कंपनी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। चार पाँच दिन यहाँ पर शेष रह गए हैं केवल इस महीने को कंप्लीट होने में, और हम सबको पता है कि चार पाँच दिन के बाद जो अभी हमारा O-CONNECT का जो सब्सक्रिप्शन बाय करने के जो दिन बचे हुए हैं, और इस दिन जो हम आ, और इन्हीं पाँच दिनों के अंदर अंदर जो हम लोगों को बोनस का जो एक ऑफ़र मिला हुआ है, ये बोनस का ऑफ़र हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। जी हाँ, हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। हाँ, अगर ये कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है कि आगे अगर वो इसको एक्सटेंड करना चाहती है या कर सकती है तो वो कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है, वो कंपनी के हाथ में है। लेकिन जिस तरीके से इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक हमारा जो बोनस पीरियड चल रहा है वो तो हमारे पास केवल पाँच दिन बचे हुए हैं।
तो यहाँ पर जिनका O-CONNECT अभी तक बाय नहीं हुआ है, सब सब्सक्रिप्शन बाय नहीं किया है, तो वो अपना सब्सक्रिप्शन बाय ज़रूर कर लें, जिससे कि उनको इस बोनस का ऑफर का लाभ मिल सके। यहाँ पे अब सबसे इम्पोर्टेंट बात करते हैं कि एक व्यक्ति हैं हमारे फाउंडिंग मेंबर, जिनकी आईडी दो आईडी हैं वो पेंडिंग में चली गई हैं और उनका मोबाइल जो है वो पूरी तरीके से डैमेज हो गया है और वो दूसरे मोबाइल फ़ोन में अपनी ईमेल आईडी को एंटर कर रहे हैं, लेकिन वो ऐड नहीं हो पा रहा है। तो इसमें ज़्यादा रॉकेट साइंस तो नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास दूसरा मोबाइल फ़ोन है और आपको ईमेल आईडी पता है तो आप उसमें ईमेल आईडी पुट करेंगे। उसके बाद अगर आपको पासवर्ड पता है तो आप उसमें पासवर्ड पुट करेंगे। अगर पासवर्ड नहीं पता है तो फॉरगॉट पासवर्ड पे आप क्लिक करेंगे। सिम आपकी वही होनी चाहिए। जी हाँ, इस बात को आप थोड़ा सा ध्यान रखें कि अगर आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो डैमेज हो गया है और मोबाइल फ़ोन डैमेज होने की वजह से आप ईमेल ईमेल आईडी उसमें पुट नहीं कर पा रहे हैं या उसमें वो ठीक तरीके से काम ओपन नहीं हो पा रही है, लॉगिन नहीं हो पा रही है, तो इसका मतलब ये होता है कि कहीं ना कहीं हो सकता है कि उसमें आपने जो मोबाइल नंबर लगाया था उस ईमेल आईडी में, वो मोबाइल नंबर की सिम इसमें है या नहीं है। क्योंकि अगर मोबाइल नंबर की सिम नहीं है तो आप दूसरी सिम निकलवा लीजिए उसी नंबर की और वही नंबर आप आप जो है दूसरे मोबाइल फ़ोन में डालिए और उसके बाद अपना जो ईमेल आईडी है उसको आप दूसरे मोबाइल फ़ोन में आप उसको एंटर करिए। और अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरवर्ड पासवर्ड पर आप क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद में जो भी उसके स्टेप्स हैं उसको फॉलो करिए और नया पासवर्ड आप बना लीजिए। क्योंकि वहाँ पे कुछ जब आप नया मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं या दूसरा मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं तो वेरिफिकेशन के लिए गूगल आपको वेरीफाई करता है, क्योंकि बिना वेरीफाई करके बिना वेरीफाई किए आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में अपना ईमेल आईडी एंटर नहीं कर सकते और ना ही उसे आप ओपन कर सकते हैं। तो आप इस चीज़ को थोड़ा सा फॉलो करिए, हो सकता है कि आपकी समस्या का समाधान ज़रूर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये थे कुछ हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि हमारे फाउंडिंग मेंबर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी थे। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेटिव रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और नई अपडेट के साथ। Thank you so much, have a nice day. We are so need to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।